Diagnostic criteria for bipolar two disorder. Now we will discuss कि बाइपोलर टू डिसऑर्डर जो है uh, वो क्या है। Bipolar two disorder bipolar one disorder से इस तरह डिफरेंट है कि बाइपोलर वन डिसऑर्डर के अंदर मेनिया की एपिसोड होती है, जबकि बाइपोलर टू डिसऑर्डर के अंदर हाइपोमेनिया की एपिसोड होती है। इसमें मैनिक एपिसोड नहीं होती, ठीक है। तो इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है। फिर हम देखेंगे कि डी एस एम फाइव जो है वो हमें किस किस्म का डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया जो है वो बता रहा है। अब बाइपोलर टू डिसऑर्डर के अंदर जो क्राइटेरिया ए है वो ये है कि at least one hypomanic episode जो है वो उस शख्स के अंदर होनी चाहिए और उसके साथ साथ at least one major depressive episode जो है वो भी उस शख्स के अंदर होनी चाहिए, ठीक है। और इसके साथ साथ हम अभी आगे पढ़ेंगे कि हाइपोमैनिक एपिसोड के फ़ीचर्स क्या होते हैं। उसके बाद जो बी है उसमें हम देखेंगे कि मैनिक एपिसोड जो है वो बिल्कुल एब्सेंट है, ठीक है, यानी कभी भी उसके अंदर मैनिक एपिसोड ना आया हो। अगर उसके अंदर कभी भी मैनिक एपिसोड आया होगा और उसके साथ हाइपोमेनिया का एपिसोड आया होगा तो वो हम ये कहेंगे कि उससे बाइपोलर वन डिसऑर्डर है, ठीक है। बाइपोलर टू डिसऑर्डर के अंदर मेनिया का एपिसोड एब्सेंट होता है। देन जो सी है उसके अंदर इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो भी हाइपोमैनिक एपिसोड है या जो मेजर डिप्रेसिव एपिसोड है वो शीज़ोफ्रेनिया की वजह से, शीज़ोफ्रेनिफॉर्म की वजह से, शीज़ोअफेक्टिव डिसऑर्डर की वजह से रिफ्लेक्ट ना हो रहा हो, ठीक है। देन हम डी क्राइटेरिया देखते हैं कि वो ये है कि जो सिम्टम्स हैं जब भी डिप्रेशन और हाइपोमेनिया के दरमियान वो कन्वर्ट होंगे, यानी कभी हाइपोमेनिया हो रहा है कभी मेनिया हो रहा है, तो उस एपिसोड में उसकी जो फंक्शनिंग लेवल है वो इम्पेयर होगी और डिस्ट्रेस्ड होगी, ठीक है। अब हमने एक क्राइटेरिया में देखा था कि हाइपोमेनिक एपिसोड जो है वो उसके अंदर होगी। अब हाइपोमेनिक एपिसोड के फ़ीचर्स क्या हैं, डी एस एम फाइव उसे डिफ़ाइन कैसे करता है वो हम देखते हैं। हाइपोमेनिया एपिसोड जो है उसके अंदर दे आर सेइंग कि एलिवेटेड, एक्सपेंसिव और इरिटेबल मूड होगा, ठीक है, और ये परसिस्ट करेगा किसके साथ, इंक्रीज एक्टिविटी और एनर्जी लेवल के साथ। मगर यही फीचर्स आपने देखे थे मैनिक एपिसोड में भी, लेकिन फ़र्क कहाँ है, वहाँ पर जो टाइम पीरियड है वो वन वीक का है, यहाँ पर time period at least four consecutive days का है। तो मेन डिफरेंस जो है वो टाइम ड्यूरेशन के अंदर है, ठीक है। और प्रेजेंट जो है वो रहेगा मोस्ट ऑफ द डे और नियरली एवरी डे।
ठीक। तो इसमें जो मेन चीज़ समझने की है कि जो बाइपोलर टू डिसऑर्डर है उसके अंदर हाइपोमेनिया एपिसोड होगा, बाइपोलर वन में मैनिक एपिसोड होगा, उसके साथ साथ हाइपोमेनिया और डिप्रेशन भी होगा। लेकिन बाइपोलर टू में मैनिक एपिसोड एब्सेंट होगा, हाइपोमेनिया का एपिसोड होगा विद डिप्रेशन होगा। इसके साथ साथ जो टाइम ड्यूरेशन है मैनिक एपिसोड का वो वन वीक होता है और इसका जो है वो एटलीस्ट फोर डेज़ होता है। तो मेन डिफरेंस जो है वो टाइम का है। देन हम क्राइटेरिया बी देखते हैं। क्राइटेरिया बी के अंदर क्या है कि थ्री और मोर सिम्टम्स होने चाहिए फ्रॉम द बिलो सेवन सिम्टम्स, और जो अगर मूड इरिटेबल है तो जो सेवन सिम्टम्स हैं उसमें से फोर सिम्टम्स होने चाहिए, और जो थ्री सिम्टम्स हैं वो उस सूरत में होंगे जिस वक्त उस शख्स के अंदर इंक्रीज्ड एनर्जी लेवल जो है वो मौजूद होगी। सिम्टम्स एग्जैक्टली सेम वही हैं जो कि मीनिया के अंदर होते हैं, लेकिन टाइम ड्यूरेशन जो है वो फ़र्क है। इन्फ्लेटेड सेल्फ एस्टीम और ग्रैंडियोसिटी होगी, डिक्रीज नीड फॉर स्लीप होगी, बहुत ज़्यादा प्रेशर से वो शख्स बोलेगा, उसकी जो रेट ऑफ स्पीच होगी वो भी बहुत तेज़ होगी, बहुत तेज़ तेज़ बात करेगा, उसके जो आइडियाज़ हैं वो रेसिंग होंगे, बहुत तेज़ी से वो अपने आइडियाज़ को बताएगा, इतनी तेज़ी से कि उसे लगेगा कि उसके जो थॉट्स हैं वो आम तौर पे जो क्लाइंट रिपोर्ट करते हैं वो ये यूँ रिपोर्ट करते हैं, यानी वो ऐसे आपको नहीं बताते कि मुझे यूँ लग रहा है कि मेरे सोचें जो हैं वो दौड़ रही हैं, ऐसा नहीं होता। ये अंडरस्टैंडिंग आपने खुद डेवलप करनी होती है। किस तरीके से? ऑब्जर्वेशन से। ऑब्जर्वेशन से कैसे? जब वो बोलते हैं तो आपने देखना होता है कि जो वो बोल रहे हैं वो किस तरह बात करें। जैसे अगर हम आपस में बात करते हैं तो हम in relevance to certain topic बात करते हैं, लेकिन अगर आपको और टू द पॉइंट बात करते हैं, ठीक है, लेकिन ये लोग जो होते हैं अगर इन्होंने किसी टॉपिक के ऊपर बात शुरू की है तो वो फॉर एग्ज़ाम्पल वो अपनी नानी की डेथ के बारे में ज़िक्र कर रहे हैं तो वो उसी चीज़ को इतने ज़्यादा और चीज़ों के साथ रिलेट करेंगे कि आपको लगेगा कि इनकी जो थॉट प्रोसेसिंग है वो रेसिंग फॉर्म के अंदर मूव कर रही है, ठीक है। देन डिस्ट्रैक्टेबिलिटी है, जितनी भी इन्वायरमेंट में चीज़ें हैं ये हर चीज़ को टच करेंगे, उनके साथ रिलेट करने की कोशिश करेंगे, उन्हें अटेंड करने की कोशिश करेंगे, यानी हर चीज़ जो ये अपने इन्वायरमेंट में देखेंगे उनको ये अटेंड करेंगे। इनकी जो सेंसरी सेंसिटिविटी है वो बहुत ज़्यादा उस टाइम पीरियड पे इंक्रीज़ हो गई होती है। इसके साथ साथ गोल डायरेक्टेड एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा होती हैं, साइकोमोटर एजिटेशन बहुत ज़्यादा होती है। जैसे अगर किसी ने अपनी घर की या अपने आ, कपड़े धोने शुरू किए हैं तो उसने एक आ, अपने घर के कपड़े धोने।
शुरू अगर कर दी हैं एक बच्ची ने, तो उसमें वो क्या करेगी कि जितने भी कपड़े अलमारियों के अंदर होंगे वो सारे निकालेगी और उनको धोना शुरू कर देगी। तो ये जो है इस तरह की गोल डायरेक्टेड एक्टिविटीज़ जो हैं वो भी उसके अंदर देखने में आएंगी। इसके साथ साथ आ, कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ जो कि डेंजरस हो सकती हैं किसी भी फॉर्म के अंदर, आ, उनको भी उनका भी एविडेंस आया है। For example unprotected sexual relationship किसी के साथ बिल्ड कर लेना, वो भी मुमकिन है कि इस एपिसोड के अंदर एडोलसेंस एज के अंदर आ सकता है। तो you need to be careful about that thing too. Then we will see the C criteria कि जिस वक्त ये सिम्टम्स नहीं होती हाइपोमेनिया की या डिप्रेशन की और स्पेशली हाइपोमेनिया की, तो दूसरी फॉर्म में उसकी जो फंक्शनिंग लेवल है वो नॉर्मल रहती है। देन uh, जो उसकी डिस्टर्बेंस है मूड की uh, वो ऑब्जर्वेबल होती है by others. Then E, that is very important कि उसकी जो फंक्शनिंग लेवल है वो इतना ज़्यादा डिस्ट्रेस क्रिएट नहीं कर रही होती कि उसे जो है हॉस्पिटल में एडमिट कराना पड़े। मेनिया में हॉस्पिटल में एडमिट कराने की ज़रूरत पड़ती है, हाइपोमेनिया में सर्टन टाइम ज़रूरत नहीं पड़ती, ठीक है। And then the F criteria, some time ये होता है कि कोई मेडिकेशन ली है उसका साइड इफ़ेक्ट आ गया जिसकी वजह से हाइपोमेनिक फ़ीचर्स आ गए हैं, ठीक है, या आ, कोई सब्सटेंस ऐसा लिया गया है जिसकी वजह से हाइपोमेनिक एपिसोड जो हैं वो आ गए हैं। अगर ऐसा है तो उसको हम बाइपोलर टू डिसऑर्डर में क्लासीफाई नहीं करेंगे। We need to be careful about these things too. Thank you.